नमस्कार, मैं हूँ बर्गाउं सवाथ, आपका के आद्यूज में स्वागत है, जानिए उत्तर प्रदेश के मोस्क वांटे अपराधी, विकास दुबे के एंकाउंटर की पूरी कहानी, अपराधी विकास दुबे पर सरकार ने कितने का इनाम रख रखा था, मारा जया आख पुरिस कर्व के कत्लकारों पी, आप सुनिए ख़बर विस्तार से, आप देख रहे हैं के आद्यूज, आप हम से दुरे, हम आपको कराएंगे समाचारों से रू बरू, जानिए उत्तर प्रदेश के मोस्क वांटे अपराधी विकास दुबे के एंकाउंटर की पूरी कहान तो उत्तर प्रदेश का मोस्क वांटे अपराधी विकास दुबे को सरकार ने पांच लाख का इनाम जाने किये हुए था, विकास दुबे के एंकाउंटर को लेकर कानपूर पूलिस के ओर से जाली बयान में कहा गया है कि, विकास दुबे को जैन से गिरफतार किये जाने के बाद पुलिस और STF की टीम उसे कानपुर ला रही थी, कानपुर के निकट पुलिस की गारी दुरगश्ना गरस्त होकर पलट गई, इसमें विकास दुबे और चाल पुलिस कर्वी भी घैल हो गए, इसी का फायदा उठाकर विकास दुबे घैल पुलिस कर्वी का हतियार छिन कर भागने लगा, जिसके बाद UPSTF ने विकास का पीछा किया, तो विकास ने STF की टीम पर फायरिंग शुरू कर दिया, फिर UPSTF की ने भी जवादिक फायरिंग की और उसे सरेंडर करने को कहा, लेकिन विकास ने नहीं माना, इसके बाद UPSTF के कमांडों ने सेल्फ टिफें में विकास दुवे को मार गिराया, आप देख रहे हैं केया नियुज, केया नियुज चोनल को प्लीज लाइक, सब्सक्राइब तथा इसे अन्डी ग्रूप में भी फुर्वाद करें, आपके फुर्वाद करने से ही बढ़ेगा हमारा होसला, अब आगे सुनिए समाचा, का पुलीस के मताबिक पुलीस टीम द्वारा पीछा कर उसे घेर कर आत्म समर्पन करने के लिए कहा गया था, लेकिन विकास ने नहीं माना, और पुलीस टीम पर फायर करने लगा, पुलीस ने आत्मरक्षात जवावी फायरें की, इस दोरान विकास दुवे भी घैल हो गया, घैल विकास दुवे को तुरंत इलाज के लिए अस्पताल ले जाया गया, जहां इलाज के दौरान विकास दुवे की मौत हो गई, आपको पता दे, उत्तर प्रदेश के कानपुर के विकुरू गाउं में दो जुलाई को आठ पुलीस कर्वियों की हट्तिया के मावने विक अरुपी था, पिछले जिनों उज्जेंच से पुलीस ने विकास को कबज मिलिया था, आपको क्या नीज का समाचा यदि अच्छा लगा हो, तो पिलीज चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, तथा इसे अन्ने गुरूपी भी फुरवाड करें, आपके सब्सक्राइब करने से पढ़ेगा हमारा होसला, धन्यवाद